है गाइस वेलकम बैक टोने देखिने प्ले वीडियो तो आज हम दोबार से खेलने वाले हैं शाडव फाइट टू तो पिछले बार आपको याद होगा मैंने टूनिमेंट में हिस्सा लिया था और हम लोग टेंथ लेवल तक पहुच गये थे पर हम लोग को टेंथ लेवल में वेलेट से वाइट वाथा जो बहुत ज्यादा हम लोग से पाउफूल थी और उसका हैतियार और वेपन पतलब आर्मर और वेपन बहुत ज्यादा ताक्टवर था तो हम लोग उसे कंप्लीट नहीं कर पा रहे थे तो मैंने अपना आर्मर को अफ्ग्रेड किया है और अपन फाइटिंग स्किल्स के वैसे ही के मदद से ही जीतना पड़ेगा तो चलो फड़ा फड़ इसको हराते है पिछले बार हम लोग हार रहे थे क्योंकि हम लोग का आर्म होता जाद अपग्रेड नहीं था तो हमने अपने आर्म को अपग्रेड किया और बस अभी इसका एक एच्पी बचा और इसका स्लो मो एनिमेशन तो बहुत जादा मस लगता है बस इसको एक हिट करना यार जल्दी से एक हिट हो जाए बस तो गाइस नकल में यह मूव मेरों को बहुत ज्यादा अच्छा लगते तो घू करेंगे और खूंब के जो मारता है तो बहुत ज्यादा मस लगता है पर यह भी बहुत ज्यादा अच्छा अपना और यहां पर गल्दी से बास बढ़न दब गया था और बस इसका थोड़ा से फी बचा है का इस यह गंदा लगा सर पे और इसी के साथ हम लोग जी चुके है नाकल से बहुत ज्यादा डामेज नहीं हो रहा था तो हम लोगा यह लेवल क्लियर हो चुका हम लोग खेलेंगे लेवल 11 टूनामेंट का और देखते हैं अब कितना ज्यादा पारफूल बंदा आने वाला है तो फिलाल के लिए यहां पर हाड तो दिखा रहा था पर ठीक हम इसका जब ट्रीपर वाला जो वेपन हो आएगा तो उसे खेले में बहुत जादा मस लगेगा मैं आज इस वाले गेंप्ले में पोसिस करना हुआ जो निंजा का स्वार रहता है उसे अनलोक करने का उससे बहुत जादा डामेज बढ़ता हो और उसका कॉंबो मूव भी घड़ बचाव और हार गया ओ नहीं हार रहा शेट गई एक दम थोड़ा सा वाण एच्प लिटरली वन एस भी नहीं बचाव है इसका ओव लास लाज में मार रहा है इस घतरना ना कहीं इतना थोड़ा है मैं जीतना जाया यार चलो फाइनली गया इस मैंने इसको मार दिया भाई मेरे को डर लग रहा था इतना गंदा मेरा आदा इपसी बचा था उसका एक है भी नहीं बचावा था फिर भी उसने खतरनाक माला था चलो ठीक है हम लोगा अपना सेकेंड फाइट करते हैं और इसने सारा मूव मेरा ब्लॉक कर दिया जो मेरा स्टार्टिंग मूव का ज इतना ज्यादा फरक में पड़ता हाँ तब पर पड़ता है बहुत ज्यादा डिफरेंस राइंस है अगर सेम लेवल बे तो आपको अपना फाइटिंग स्किल से ही जीतना पड़ेगा ओ शिट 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 गंदा मारा सर बैयार आधा इच्पी लेगिया मेरा वो तो मेरा इ फिर से स्क्रीन शेक वाला इसका एफट है वह बहुत ज्यादा मस्त है अरे हार कैसे भाई इसका इतना थोड़ा इच्पी बचाओ था मेरा इतना ज्यादा एच्पी लेगिया एक बार एक हेट एक हैड़ेट में तो यह फाइनल गाई हम लोगा यह राउन होने वाला इसमे करेंगे भाई साब यह मेरा उल्टा ही चलिया लगता है यार में गंदा मारा मेरा कॉमो मुव माना पड़ेगा जो मेरा स्पेसल कॉमो मुव है जो हम घूम के मारते है तब ही जाके कुछ हो पाएगा इसका है जा पाएगा फिलाल के लिए तो मेरा भाली पर रहा थोड़ा आप वीडियो पाउस करें बता हुगा इसमें यह राउंड इस थर्ड राउंड जीद पहुंगा की नहीं तो मेरा कॉमो मुव का एक मूव लगा और वह इसका है चुछ में कितना कम जारा लगता मेरा आर्मार को फिर से अपड़ेट करना पड़ेगा और मेरा यही कॉमो मूव जो था वो लग गया और साथ में एक लास में है रिट भी लग गया तो इसका थोड़ा है है और गईस बस यह लास्ट बचा हुआ है और यह खता हुए तो फारिली गाइस हम लोंग यह मैच भी जीच चुके डाई हाइड डाई हाड फाइट हम लो अगर आपको यह फाइट अच्छा लगा तो वीडियो का लाइक जरू करना तो चलो आप चलते हैं हम लोग नेक्स लेवल खेलें के लिए अभी तो सब इंपॉसिबल आरा मतलब हम लोगा कुछ हथियार नया लेना पड़ेगा और हम लोग को कुछ अपना आर्मर चुए उ प्रूर होने में कुछ कर नहीं सकते हैं अबर अपना आर्मर को एक बार चेक कर लेते हैं उसको अम लोग अपग्रेड कर पाएंगे कि नहीं लगता है मेरे को वेपन और और अपग्रेड करके फिर से जाएंगे टूनामेंट में तो इसे लड़ना इजी दिखा रहाते हैं पर चलो देखते हैं कितना इजी हाड होने वाला है तो पहला ही तो लगा पर इसको इतना डामेज नहीं पड़ा चलो ठीक हम लोग थोड़ा इसको एक्रेसिवी खेलेंगे और वाई यह कॉम्ब मूव लगा और वाई कॉम्ब मूव और लाज मूव से मैंने इसको फिनिश क अब तो मुझे एक और एक्साइटमेंट हो रहे हैं निजा का स्वार्ड लेकर खेलेंगा पता निए वह साइज लेवल फॉर में लोगा खोल जाना चाहिए इसके बाद गाई और जादा मजा आने वाला है अगर दोतिंग कॉम्ब एक सथा में मार पाए तो हम लोग पर्फ ऊचे लोग बजाता है उसके बाद इतना मारत है अब आप लोग ने पैशने अच्छे इसे क्लियर किया है ब्रिक सेबम लोगा फॉफिली लेवल बढ़ लेवल बाद यहां मिलेगा निजा को स्वार्ड तो यहां पर कुछ ड्वन्रोड का भी खुल एकस देने लृभादि सबसे हमने अपना वेपन को भी अपग्रेट कर लिया और हम लोगों को मिल चुका है मिंजा का निंजा का स्वार्ड गाइज और हमने अपना पुरा आर्मर को भी अपग्रेट कर लिया और जो भी डाउनलोड वाला से हो रहा था हम लोग ने उससे भी कर लिया आप चलो इसे लेते हैं पहला फाइट होगा यह मेरा निजा का स्वाट से और देखते हैं हम लोग इस से इसको हरा पाते के नहीं फिलाल के तो हम इसको एक भी डामेज नहीं दे पाए और यह में को बहुत जाना लंबा है गाईज हम दूर से ही मार सकते हम लोगो ज्यादा जाने का भी करना था स्वाट के साथ तो बहुत ज्यादा गंदा मारा था मेरे को तो वही वाला कॉंबिनेशन मेरे को भी ट्राइक करना है पर ठीक है थोड़ा यूश्व होने में टाइम लगेगा और गाईज मेरा आर्मर देख रहे हो कितना जादा मज दिख रहा है फुरा सॉल्चर पर मेरे को साथ याभी फाइट पर तोड़ा थ्यां देना चाहिए यह पूरा अग्रेसिव हो के मारे जा रही है मेरे को और मुझे नहीं रखता है कि मैं इसको समय पाऊंगा बहुत बंदा मारे गाई पस मेरा एक बार तलवार का कॉंबो लग जाना इसको जा इसका ब्लॉक करणिए राट बार जितनाभी मैने लासृट ब्लॉक करते हैं इसमें तलवार यूज करने का भूसिज्बार थो वह है यह कॉम्बा बात कर दरता कर ना no probably यहाँ थेकड़ थीन हीट लाग़ कॉम्बार 12 बार यही खत्म प्रकॉजा दर हमिलाता है ये 치ा ये caller लाघРЕ oh सिक्स में मतलब हाँ जब अपर अपना टूनामेंट तो बचाओ उसके बाद तूनामेंट में जो भी है उसको हरा थे देखो वैस मेरा यह आर्मर होता जादा मस्द लिख रहा है ना तो ठीक है हम लोग चाहते हैं वापस टूनामेंट में बाकी बंदों को हराने के लिए अब हम लोग को फाइट करना है लेवल 12 पे और हम लोग के सामने है फॉन फिर से बार बेल लोग आते हैं परेलों का वैपन फाइडिंग स्टाइल और आर्मल अपग्रेड़े रहता है पिछले बार से तो इन लोग हराना पिछले बार से बहुत जाता है और गाइस चेक स्वाड भाइडराम से पता नहीं है और जाता है घलत मेरे बुस्टा गया इसको हाथ से रहे हैं रूप बहुत बहुत सना बहें गया पहले पहला बार में मेरा हाथ से स्वाड़ी गिरिए यह हम दो एसी जीच सकते हैं इससे अराम से चिल-पिल हो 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 बाई स्लोकोशन किन टाइक मेरे को नहीं लगा भाई और एक हम लोगा टाइटल रचीवमेंट जो रहता है वह भी मिल गया इस पर मैं इसको स्वाट गिराने नहीं दूँगा और डारेट इसको रापिड रियाक्शन का भी हम लों को मिल गया अब यह तो हाने वाले वाली एक पर स्वाट कामबो लग जाए और एक एच्पी बस गाईस यही थ्री तीन कामबो लगा स्वाट आदा से जादा एच्पी गया और हम लोंको ब्लेट का भी अचीवमेंट अलॉग हो गया तो गाईस यह सेकेंड राट हमने बहुत आसानी जीत लिए और आगे वही जो फाइट होने वाले टुन होए थे मालब जो रिवार्ड मिलना का यहां से उसको कलेक्ट कर लेता है इतना सारा अचीवमेंट हमने कलेक्ट किया यार ठीक है सबने हम सब्सक्राइब कर लिया आप चलो वापस चलते हमने वाइट पर हमनों का फिर से मैच हो रहा है मैडमान के साथ तो चलो देखते इस स lingu الس Bottas इस तरह से कॉम्बो लगते रहए इसको और हमारे चार कॉम्बो लग घ canoe ने परफेक्ट हो गया no इसका अब गॉप मेरा भार यही वाला यह वाला इनalted जो बहुत लब बार बहुत जादा पारफोल है जैसे आपने देखा मैंने इसको पिछले बार पर्फेक्ट किया था इस बार भी पर्फेक्ट कर देखा इसको बहुत ज्यादा मस्तरी यह से स्वाड का कॉम्बो से यार आइसाल मोगपोफा निया बंदा है रॉज ड़ अ SAY तो चलो देखते हैं यह कितना ज़्यादा हुआ बहुत है कि अलिफसें छोटियमीर घूभिद श्वाडव का न finest दो stories कि ये पोफ़िस्ट है रागे शाद है है और हमनों को देथ रीपर बिढाना बाई देथ रीपर कितना जादा जादा आसम लगता है ज़िए हमनों को लेवल बढ़ाना और टुनरमेंट में भी आगे बढ़ना वाई क्या पठता है इसने उठागे और एक कॉम्बो लगा मेरा स्वार्ड का बस और दो सिंग कॉम्ब अब राउंड तुमें इसको छोड़ चल जाता पढ़ ठीकिए जिवर को बहुत ज्युक्त चप्ड़ चाहरा जाता और इसका भोले मेरे को इसके कम हो गया और इसने मेरे को मालना सुरुकर जिया बाई रूख जा कितना बाग रहा है कितना इसको स्पीड मोशन कर रहा यार पर ठीक है हम लोंगा फोकस करना पड़ेगा थोड़ा सा और ये हम लोंगा स्वार्ड भाई स्वार्ड उप्टी बहुत मास वोड़ है गाई अब राउंड टू में इसको फटाफट से हरात है और हम लोंग जाएंगे फिर 15 लेवल पर या बार बार स्वार्ड का लगनी रहा कॉंबो स्टार्टिंग में कॉंबो लग जाने से बहुत जाथा काम असान हो जाता हम लोंगा शेडिस ने कॉंबो मार दिया मेरे को हैड़िट के साथ दोनों का बराबर होगे लगवाग एच्पी ओ भाई ये लगा इसको हो वाई थी कॉंबो एडिट के साथ खोड़ी के आटने को मारा बहुत जादा मास्ती है और यह हमारा लस्टोल रहा यारी इतना थोड़ा थोड़ा चपी के बच के जा रहे लोग को वही सोच रहे भाई दम थोड़ा थोड़ा फिला के जाके लाज में बज जा रहा मेरा तो ऐसा गभी नहीं बजता तो ठीक है कोई नहीं हम जीदते हो गया अखिर अब देखते हैं हम लोगा किस से फाइट होने वाला है अगा है हो गाई जाब हम लोगा फाइट जो 15 मैच अगो होने वाल एजिस्टर के साथ इसके साथ नम पर खेल चुके पर इसका वेपन और आर्मर भी जादा पारफूल होगा और इसका हाई फाइटिंस कील भी पहुत आधा है करेशी बड़ेगा इसके बास नाइफ तो है पर कि नेवर इस प्लान यार मैं सब्सक्राइब कि इसके पहरे साथ पहले खेले तो इतना धीरी दिल मुव कर रहा था पर चलो ठीक है हम लोगी इसको अराम से हरा सकते है इसको बहुत जाते हैं और इसको बहुत जाते हैं अपने स्वाड के साथ इसको बहुत जाता मस्त मजद चखा दिया है आप विखविश को फटाफट सेकेंड रांड में भी हरा देते हैं और या मेरा प्लों कर दे रहे हैं लोग पहले पहले तो इस इतना फाइट होने के बाद बहुत जागा डामेज उच्छा मेरे वाज मेरा आधा से प्रॉड लगने का देरी इसको और यह हमारा लगा क्रिटिकल इड़ गाई जार इसका एक एच्पी बस बचा हुआ है थोड़ा सा बस हम जीत नहीं वाले है भाई बहुत जादा द सब्सक्राइब कर लेते हैं जो मिला है नया वेपेन मैचेश और जो यह हमनों का नया आर्मर कुल है इसको फटाफर्ट पूरा अपग्रेड कर लेते हैं अब हम और भी ज़्यादा पारफूल होगया और हमनों का है हलमेट है कि मास्क है समझ नहीं आरह पर ठीक है जो भी मिला है अपग्रेड कर देश को अब चलते हैं आम लोग वापस में जाते हैं और यहां पर ट्रिक्स्टर से आया हम लोग को बॉडी काड में जो आता है नेक्स्ट वाइटर है जो उसे फाइट करने का उफर आया है तो अगर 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 हम इसे जीद गए तो इसका नांजा को जो आपने देखा यह पकड़ के रखा था हम लोग को यह मिल अगर को दो ना गया और यह तीसरा है डिट और इसका इतना जाद है जा चुका अच्छा डिशिए था हम लोगा स्वाट करना अगर कोई और वेपन होता तो अभी तक है मेरे को बहुत जादा डामेज दे सकता था पर हमने इसको इतना कम डामेज लेते हुए और आपने इस अगर तो शिट यह लगी वही देखो नान जाको की खराब नहीं है उसका हिट नहीं लग पारा था मेरे को पहला राओं यह इसलिए मैंने वह राओंड आसानी जी लिया पर देगा अब अब अबनों का एच्पी तो मुस्तिया मैं उसका नान चाको डैमेज मेरे स्वाट से की जादा लगता है मेरे को चलो ठीक है जो है वहाराते है गाइस यह वाला घंडाल हीट ता यार क्रीम शेक के ता मस्त होता है और यह हम लोग ने हैडिक के साथ अपने स्वार्ट से यह मैच भी जीत लिया अब हम लोगा मिल चुका है इसका नान चाको जीतने पर जो बहु चाकू से हम लोग पहुच गए थे टूर्णमेंट के 16 लेवल पर अब नान चाकू में देखो इसको पूरा अपग्रेट कर ले थे हम लोग फिर से पूरा स्वाड है और नीचे का मेरे को दुबाई डेध रीपर का इंतिजार है कब मेरे हम लोगा अपर लेवल 6 होगा हम ल आम से न्जाए करो पूर्ण से ढूरा मत एंसा है to try to break me like a curse you know that will never work I'm a little like a sword I like dance on the verge anyone can love a pretty little mansion but could you love a a haunted haunted house or could you love me now a haunted haunted I'm a haunted house a haunted haunted house if you'll just like it out अप्ते वांचे आपने, ब्राइट एंटे तरीजादा नूवैंग जो खाले खाले कि भूफब पोकी विए्टे से अवांगे जो एंचे जोब नूदे थार्टाering I'm a little bit um declining Anyone can love a pretty little mansion A haunted, haunted house Or could you love me now? A haunted, haunted house I'm a haunted house A haunted, haunted house If you'll just look it out A haunted, haunted house I'm a haunted house I'm a– na– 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 When God was alive O could you love her? A haunted, haunted house Could you love me now? है अँछे हैं, हैंभा सlerit है हैंभा सуса कना है हैंभा स्काव मैंभा लाक अवैंभ नОपकर तेंढे अाहस नम reference to the garden व कि अउडने चैंभा धेटे हैं एका नब सिर्फ और जुक एका यूपांनल लग माई ट ketchup बोसे बांच में ठार बड़ आज़ कर दो नहां पूंस व जनका उनका अज़ जो है ऍुछ से लिटे लंश नहां सब्सक्षी है or could you love me now a haunted haunted I'm a haunted house a haunted haunted house if you'll just let me out a haunted haunted I'm a haunted house broken windows and a warning scribbled on my wall saying that you better turn around wouldn't be the first to try to burn me down yo, ooh, you too but could you love me up my walls till the coffin's in the church try to break me like a curse you know that will never work I'm a little bit of sore while I'm dancing on the verge anyone can love a pretty little mansion but could you love a a haunted haunted house oh could you love me now a haunted haunted I'm a haunted house a haunted haunted house if you'll just let me out a haunted haunted I'm a haunted house I'm a haunted haunted house I'm a haunted house I'm a haunted haunted house I'm a haunted house I'm a haunted house वह सिक्स हो जाएगा फिर हम लोग को आराम से अलॉक कर लेंगे तो हम लोगा फिर से वाइट होने वाला है रॉजर के साथ तो रॉजर रॉग जो भी या मैं यार चोड़ो इसको पड़ा पड़ते हराते हैं नान जागो को मतल से नांचो को बहुत होपी आइडम है इसका भी फॉर्ण की तरह पर सब्सक्राइब और देखने में समुराही वाला फीडिंग और फाइटर लाव फीडिंग आता वार्यों तो तो देखने चाहसा लगता पर ठीक है हम लोग इसको नान चाको से भी अधिन नान चाको का भी कि इसको कैसी यूज करते तो फटाफर से इसको को हराते हैं और अनलॉक करते हैं जो देखने बहुत जादा आसा में वाला है फिलाल यह भी बहुत जादा अच्छा खेल रहा है अच्छा था है बस भाई इतना कम है लोगा बस तक ऐसे मेरा तो कभी नहीं बस था मेरा तो एकदम से खतम हो जाता है चला ठीक हम लोग फर्स र नहीं लगा मेरा ठीक है इसको उठा गया पड़क देते कोई नहीं है कि बहुत जाएट हो रहा है मेरा थीन कॉम्बो लग गया पर शुचा डाम नहीं पड़ा जितना एक्सपेक्ट किये थे हम और यह लगा दूनों का एक दूशे को इत लगा वहार मेरा हीट रेजिटर न बढ़ेए मेरे को यार बहुत ज्यादा गंदा मारा यारी है मेरे को शिट आइस यार अब यह मेरे को धान कला है यह मैश ठीक है जिए तो हम त्ढ़न में इसको ले जाते हैं अराम डे सकारागा एक्वार मार जल्जी से फिनिश करने का और इसको जावा ऩाइम धिये तो य यही चीज में बहुत है क्रिटिकल हो गया हेड़िट हो गया बस थोड़ा सा एच्पी और गाईज अभी इतना थोड़ा से बच गया यार क्यों खतम नहीं हो जाता पूरा एक बार में ही और यह मेरे को डामेज नहीं दे बस एक हीट लग जा यार ओ यार स्लोमों के तहां अब उसके साथ मेरा आपको नेक्स्ट मैज देखने मिलेगा फिलाल मैं बाई कर लेता हूं और आपको दिखा देता हूं कि कैसा हो दिख रहा है कितना मस्ति जख रहे है चलो फटब फटब चलते शॉप में और देखते हैं तो गाइस चेक इस आउट हम लोगने देटरी पर अनलॉब कर ले और इसको फुली अप्ग्रेड भी कर लिया जितना आर्म लोगा खुला है सिक्स लेवल पर जो कि लाशाय में है अभी तक एट लिस्ट गेम में तब लोगने उसको भी पुरा लॉकर लिया और उसको फुरा लॉकरन वे लॉंग रेंज वेपन जो में वाडी गार्ड उसको हरा देंगे तब मिलेगा तो उसको हराएंगे नेस्ट इप्यूसोड में होप आप लोग वो जरूर देखे तो मिलते गई आप से नहीं वीडियो के साथ तब तक लिए बाइबाए और थैंक्स वर पर नहीं हों तो चानल को सब्सक्राइब करें और वीडियो थोड़ा सो भी पसना है तो वीडियो को लाइक जरू करना